हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अगर आप यहाँ पे CSIR NET, GATE और iit jam या अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर एमएसक्यू मतलब मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो यार स्टूडेंट को बड़ी दिक्कत आती है कि सर इस टाइप के क्वेश्चंस को हम कैसे करेंगे। तो यार मैं टॉपिक वाइज यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ और आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा कि जो डायगोनलाइजेबिलिटी है इस पे जो इंटरलिंक कंसेप्ट है वो क्या है और इस पे बेस्ड हमारे पास कैसे एमएसक्यू क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपको क्या ऐसी चीज यहां पे ध्यान रखनी है जिससे कि आप इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत इजीली सही कर सकते हैं। देखिए, ज्वाइन करिए मेरे कोर्सेज को on Unacademy for IIT JAM and CSIR NET और बनाइए अपनी प्रिपरेशन को आसान इन कमाल के फीचर्स के साथ, जैसे raise hand, test series and ask your doubt. Use my referral code GPSIR for 10% off on all courses.
So student बात करेंगे डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स के बारे में, पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि इससे पहले मैं काफी सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं इस सीरीज के ऊपर, तो आप आई पे जाके या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट पिन में मिल जाएगा। स्टूडेंट हमारे पास डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स क्या होती है? A square matrix is called diagonalizable matrix if it is similar to the diagonal matrix. अगर हमारे पास कोई भी मैट्रिक्स है वो डायगोनल मैट्रिक्स के सिमिलर हो जाए तो such matrix is known as a diagonalizable matrix. पर यहां पे हमारे पास एक non singular matrix P exist करनी चाहिए जिसको हम D is equal to P inverse A P form में लिख पाए। तो यार जो ये D होगी ये एक ही डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स होगी या डायगोनल मैट्रिक्स होगी, राइट। पर यहां पे P जो होगी वो हमारे पास क्या होनी चाहिए, एक नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होनी चाहिए। तो यार मैं बताना चाहता हूं कि एक्चुअली होता क्या है। अगर हमारे पास कोई भी मैट्रिक्स दे रखी, मान लीजिए हमारे पास ये मैट्रिक्स है, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना होता है, तरीका क्या होता है, अगर आपने इसका तरीका नहीं पता है तो यार IT पे जाके एक वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है जहां पर मैंने diagonalization बता रखा है, प्लीज आप वहां पे पूरा डिटेल में समझा रखा है, वहां पे आप देख सकते हैं। तो मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूं, कोई भी हमारे पास मैट्रिक्स दे रखी है उस मैट्रिक्स के हम सबसे पहले आइगन वैल्यू निकालते हैं, फिर उसके करस्पॉन्डिंग आइगन वेक्टर्स निकालते हैं और उसके जो आइगन वेक्टर की मैट्रिक्स होती है वो हमारे पास पी मैट्रिक्स होती है, है ना। और उसकी जो आइगन वेक्टर है वो लीनियरली इंडिपेंडेंट होने चाहिए, तभी हमारे पास पी मैट्रिक्स होगी वो हमारे पास क्या होगी, इन्वर्टिबल होगी या नॉन सिंगुलर होगी, राइट। तो ये जो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स अगर हमारे पास ऐसी एग्जिस्ट करती है, अगर हमारे पास जो आइगन वेक्टर है वो लीनियरली इंडिपेंडेंट नहीं आ रहे तो भाई साहब पी जो होगी वो नॉन सिंगुलर नहीं होगी, फिर वो डायगोनलाइजेबल वाला कंसेप्ट नहीं लगेगा, राइट। तो यहां पे हम क्या करेंगे, पी मैट्रिक्स निकालने का इतना टाइम नहीं है तो हम यहां पे एक दूसरा कंसेप्ट यूज करेंगे। पर मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि a linear transformation T VNF to VNF is called a diagonalizable if its matrix is diagonal. अगर हमारे पास कभी ये पूछे कि ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ये डायगोनलाइजेबल है कि नहीं, तो पहले हम क्या करेंगे, इसको मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन लिखेंगे एंड फिर उस मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन का हम क्या देखेंगे कि वो डायगोनलाइजेबल है या नहीं। इसका प्रोसेस क्या है ये देखिए, मान लीजिए हमारे पास ये मैट्रिक्स दे रखी है, आपको ये पूछा जा रहा कि भाई साहब ये डायगोनलाइजेबल है या नहीं है, तो पहले क्या करेंगे हम यहाँ पे इसके आइगन वैल्यूज निकालेंगे, फिर हम इसके आइगन वेक्टर्स निकालेंगे। तो इसकी जो आइगन वेक्टर आएंगे वो minus one, one and minus three and one आएगा, राइट।
आप देख रहे हो इसका जो डिटर्मिनेंट आ रहा है वो हमारे पास क्या आ रहा है, नॉन जीरो आ रहा। फिर हम निकालेंगे पी इनवर्स एपी। जैसे आपने पी इनवर्स एपी निकाल के इसको सॉल्व करेंगे तो सुनिए यार हमारे पास इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो हमारे पास ये आ जाएगी। तो उसकी जो आइगन वैल्यू होगी वो हमारे पास क्या आएगी, सुन डायगोनल में आ जाएगी थ्री वन, है ना। मतलब अगर हमारे पास ये देखा जाए, जैसे ये हमारे पास मैट्रिक्स दे रखी है, तो इसकी जो आइगन वैल्यू आएगी वो हमारे पास क्या आएगी, सुन थ्री वन आएगी। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, राइट, है ना। ये इसके सिमिलर मैट्रिक्स होती है, क्लियर है। पर हर बार ऐसा नहीं होगा, पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि वो डायगोनलाइजेबल है या नहीं है। अगर नहीं है तो फिर नहीं लिख सकते, राइट। तो उसके लिए क्या कंसेप्ट है वो हमने यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि इंटरलिंक कंसेप्ट है वो क्या है। सबसे पहले हमारे पास a linear transformation T is diagonalizable if its minimal polynomial is the product of linear factor, its root all have multiplicity one. इसका मतलब ये होगा, मान लीजिए हमारे पास कोई भी मैट्रिक्स दे रखी है जिसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल हमारे पास ये दे रखी है, मान लीजिए ये कोई हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है और ये दे रखी है, राइट। अब ध्यान दीजिए, अगर हम इसकी मिनिमल पॉलीनोमियल निकालें निकालें, है ना, और इसकी जो मिनिमल पॉलीनोमियल हमारे पास इस टाइप की आ जाए जिसकी पावर ये भी वन आ रही है, ये भी वन आ रही है, मतलब लीनियर फैक्टर आ रहा है। सो अगर हमारे पास यहाँ पे लीनियर फैक्टर होगा तो यार ये हमारे पास क्या हो जाएगी, डायगोनलाइजेबल हो जाएगी, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है कि जब भी आपको यहाँ पे चेक करना है कि मैट्रिक्स हमारे पास यहाँ पे डायगोनलाइजेबल है कि नहीं है, तो अगर उसकी मिनिमल पॉलीनोमियल हमारे पास लिखी हुई है और उसके जितने भी फैक्टर्स है उसकी पावर वन वन आ रही, मतलब लीनियर आ रही, तो यार वो मैट्रिक्स हमारे पास क्या होगी, डायगोनलाइजेबल हो जाएगी। सेकंड कंसेप्ट यहाँ पे होता है कि T is diagonalizable if there exist a basis which contain only eigen vectors. मतलब कहने का ये होता है कि उसके बेसिस में हमारे पास लीनियरली इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होने चाहिए, क्योंकि बेसिस का मतलब ये होता है कि वो एलआई वेक्टर्स को कंटेन करता है, राइट। तो हमारे पास जो आइगन वेक्टर होने चाहिए वो क्या होना चाहिए, एलआई होना चाहिए। तो वही बात हमने यहाँ पे थर्ड पॉइंट में भी लिखी है। फोर्थ पॉइंट के बारे में बात करेंगे, if all eigen values are distinct then matrix is diagonalizable. अगर एक तरीका और ये भी होता है कि अगर हमारे पास कोई भी मैट्रिक्स है उसके सभी आइगन वैल्यू डिस्टिंक्ट है तो यार वो हमारे पास क्या हो जाएगी, डायगोनलाइजेबल हो जाएगी, राइट, है ना। ये भी अच्छा कंसेप्ट जिसमें मैं आपके सामने बताना चाह रहा हूं कि मान लीजिए हमारे पास कोई मैट्रिक्स देख रखी है one zero three and zero two five and zero zero four. हम जानते हैं यार ये मैट्रिक्स, ये हमारे पास एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, तो उसके जो डायगोनल एलिमेंट होते हैं वही इसकी आइगन वैल्यू होती है, और तीनों आइगन वैल्यू यहाँ पे क्या आ रही है, डिस्टिंक्ट आ रही है, मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगी, डायगोनलाइजेबल हो जाएगी, right. This is very important. Next, T is diagonalizable if geometric multiplicity and algebraic multiplicity are equal for each eigenvalue. देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, सुन, अगर डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू तो हम पता कर लेंगे, पर यार आपके मन में सवाल उठ जाए गुरुजी यार यहाँ पे भी टू आ जाए तो फिर क्या करेंगे। तो आप देख रहे हो जो टू आइगन वैल्यू है इसकी जो एएम आएगा, मतलब एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी आ रही है वो हमारे पास टू आ रही है, और ये मतलब टू आइगन वैल्यू की बात कर रहे हैं, और जो फोर आइगन वैल्यू उसकी एएम हमारे पास क्या आ रही है, वन आ रही है, मतलब एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी मतलब आइगन वैल्यू कितनी बार रिपीट कर रही है, जितनी बार रिपीट करेगी वो उसकी एएम होती है, राइट। अब हम क्या करेंगे, इसकी Geometric Multiplicity निकालते हैं, है ना। अगर हमारे पास इस, देखो Geometric Multiplicity जब सिंगल आइगन वैल्यू होती है तो हमारे पास बराबर ही होती है, पर जब रिपीट करती है तब हमें यहाँ पे Geometric Multiplicity निकालनी होती है। और Geometric Multiplicity अगर हमारे पास एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी के बराबर आ जाती है that time the matrix is diagonalizable. अगर आपको ये पता नहीं कि गुरुजी Geometric Multiplicity क्या होती है, एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी क्या होती है, आई टैब पे वीडियो है, शानदार बता रखा है, समझ सकते हो। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं सुन। नेक्स्ट, जो भी हमारे पास निलपोटेंट मैट्रिक्स होती है वो डायगोनलाइजेबल कब होगी? जब वो मैट्रिक्स नल हो जाती है। फॉर एग्जांपल, जैसे हमारे पास ये मैट्रिक्स है ना, एक मैट्रिक्स तो ये है, है ना, और एक मैट्रिक्स मैंने ये ली है। देखो ये भी निलपोटेंट है, ये भी निलपोटेंट है, बहुत सारे nilpotent matrix. Nilpotent matrix का मतलब क्या होता है? A power n is equal to zero होता है। इसके बारे में अगर आपको आइडिया नहीं है, आई पे जाके मिलेगा वीडियो, है ना। निलपोटेंट मैट्रिक्स के बारे में दुनिया भर की इंफॉर्मेशन डाल रखी है ना MSQ Series के अंदर, राइट। तो यार ये भी निलपोटेंट है, ये भी। अब डायगोनलाइजेबल कौन होगा भाई साहब? ये वाला डायगोनलाइजेबल होगा, ये डायगोनलाइजेबल नहीं होगा, क्योंकि हमारे पास ये नॉन जीरो निलपोटेंट मैट्रिक्स है, right. So this is very important. Clear है? आगे बढ़ते हैं। Next, if eigenvalue of A are purely complex number then A is not diagonalizable over R. अगर हमारे पास कोई मैट्रिक्स है और उसकी सब की सब आइगन वैल्यू यहाँ पे रियल नहीं आ रही है, अगर हमारे पास कोई भी एक या दो आइगन वैल्यू कॉम्प्लेक्स, वैसे आइगन वैल्यू जो होती है वो पेयर में होती है कॉम्प्लेक्स के ना, तो दो आइगन वैल्यू अगर हमारे पास यहाँ पे कॉम्प्लेक्स में आ गई तो यार वो डायगोनलाइजेबल ओवर आर नहीं होगा, फिर वो ओवर सी हो जाएगा, राइट। तो क्वेश्चन में हमेशा पढ़ने की जरूरत है कि डायगोनलाइजेबल ओवर आर बोला जा रहा है या ओवर सी बोला जा रहा है, राइट। कभी कभी स्टूडेंट देखता है कि जैसे मान लीजिए कोई मैट्रिक्स है, उसकी आइगन वैल्यू आ गई one iota and minus iota, अब बोलोगे सर तीनों आइगन वैल्यू डिस्टिंक्ट है तो डायगोनलाइजेबल है, पर भाई साहब वो डायगोनलाइजेबल ओवर सी हो जाएगी, ओवर आर नहीं होगी, right. This is very important. आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट, इन्वोल्यूटरी मैट्रिक्स क्या होती है स्टूडेंट? इन्वोल्यूटरी मैट्रिक्स हमारे पास क्या होती है? A square is equal to I type की ये मैट्रिक्स। आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स क्या होती है यार? A square is equal to ये, ये टाइप की जो मैट्रिक्स होती है हमेशा डायगोनलाइजेबल होती है, राइट। इन पे मैंने अच्छे वीडियोस बना रखे हैं MSQ Series पे, आप देख सकते हैं। Every permutation matrix is diagonalizable over C. जितने भी परमुटेशन मैट्रिक्स होती है वो डायगोनलाइजेबल ओवर सी होती है, राइट। ओवर आर भी होती है, डिपेंड करता है कि हमारे पास यहाँ पे उसका लेंथ क्या दे रखा है। ये नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है permutation matrix is diagonalizable over R if sigma is either of one और ऑर्डर टू। अगर हमारे पास यहाँ पे जो परमुटेशन मैट्रिक्स है उसका जो हम बनाएंगे यहाँ पे परमुटेशन बनाएंगे, अगर उसका ऑर्डर हमारे पास एक या दो आ रहा है तो डायगोनलाइजेबल ओवर आर होता है, ओवर सी भी होगा क्योंकि अगर ओवर आर डायगोनलाइजेबल है तो ओवर सी भी होगा, राइट। पर अगर यहाँ पे उसका जो लेंथ है वो दो से बड़ा आ गया तो फिर वो ओवर सी डायगोनलाइजेबल होगी, ओवर आर नहीं होगी, क्योंकि वहां पे कॉम्प्लेक्स आइगन वैल्यू आ जाएगी, right. This is very important. Every real symmetric matrix is diagonalizable over R. अगर हमारे पास कोई मैट्रिक्स ऐसी दे रखी, मान लीजिए मैं मैट्रिक्स ले लूं ए बी सी, यहाँ आ गया डी ई, यहाँ पे बी आ गया, यहाँ पे सी आ गया, यहाँ पे एफ है। ये देखो ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, इस टाइप की मैट्रिक्स हमेशा डायगोनलाइजेबल होती है ना। देखते ही आपको सीधा टिक कर देना है कि डायगोनलाइजेबल, क्लियर है। सो ये बड़े इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होते हैं। इसमें बात करेंगे, अगर आपने परमुटेशन मैट्रिक्स के बारे में भी अगर आपको आइडिया नहीं है तो इस पर बहुत अच्छे वीडियोस हमने अपलोड कर रखे हैं, आपको आइडिया पे मिलेगा।
सुन बात करेंगे क्वेश्चन हमारे पास, let A be the n cross n matrix with real entry, which of the following is correct. आपसे ये पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन सा सही होगा। पहला option, if A square is equal to zero then A is diagonalizable और कॉम्प्लेक्स नंबर। भैया अगर A square is equal to zero है तो यार ये हमारे पास क्या होगी, एक निलपोटेंट मैट्रिक्स होगी। पर हमें ये नहीं बोला जा रहा कि ये हमारे पास नॉन जीरो निलपोटेंट मैट्रिक्स है या सभी एलिमेंट जीरो, इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं, तो हम यहाँ पे कह नहीं सकते कि यार ये डायगोनलाइजेबल होगी या नहीं होगी। So that's why this is not correct. Second, if A square is equal to I, भाई साहब अभी मैंने बताया था ये इन्वोल्यूटरी मैट्रिक्स है ना, और ये हमेशा क्या होती है, डायगोनलाइजेबल होती है, करेक्ट आ जाएगा। इसमें A square is equal to A, भाई साहब ये आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स होती है, ये हमेशा क्या होती है, डायगोनलाइजेबल होती है, ये भी करेक्ट हो जाएगा, right. Next, the only matrix of size n satisfying the characteristic polynomial of A is A. मतलब हमारे पास कोई भी मैट्रिक्स की कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल होगी तो उसको वो मैट्रिक्स क्या करेगी, सेटिस्फाई करेगी, और वो एक ही मैट्रिक्स होगी, दूसरी मैट्रिक्स को सेटिस्फाई नहीं कर सकती। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, यहाँ पे हम एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए मैंने एक एग्जांपल लिया यहाँ पे zero one zero zero, right. So सुन, इसकी जो हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल होगी वो हमारे पास क्या आते है, सुन एक्स स्क्वायर आती है। पर मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि यार ये मैट्रिक्स भी इसको सेटिस्फाई करती है, है ना, ये भी करती है और ये भी करती है, तो जरूरी नहीं कि वो मैट्रिक्स करे, उसके अलावा दूसरी मैट्रिक्स भी उसकी कैरेक्टरिस्टिक को सेटिस्फाई कर सकती है। That's why this is not a correct option. Clear है, आगे बढ़ते हैं। सुन, सो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला जा रहा है कि which of the following is diagonalizable. आपसे पूछा रहा है कि इन चारों में से कौन सा डायगोनलाइजेबल होगा। तो मैं बताना चाह रहा हूं कि जहां पे डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू होती है वो तो डायगोनलाइजेबल होता है। तो यार ये हमारे पास डायगोनलाइजेबल है क्योंकि यहाँ पे ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है और सभी आइगन वैल्यू डिस्टिंक्ट है। भाई साहब ये भी डायगोनलाइजेबल है बिकॉज यहाँ भी अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है। अब इसमें बात करेंगे यार ये ए और सी भी हमारे पास अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, पर यहाँ पे आइगन वैल्यू क्या कर रही है भाई साहब, रिपीट कर रही है। अब इन दोनों में से कौन डायगोनलाइजेबल होगा, तो एक एक करके चेक करता है। तो मैं बताना चाह रहा हूं यहाँ पे वन आइगन वैल्यू रिपीट कर रही है, राइट, है ना। तो इसका जो एम आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, वन आइगन वैल्यू का एम जो आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, इसमें टू आएगा। अब हम इसका जीएम निकालते हैं, क्या निकालते हैं, Geometric multiplicity. सुन Geometric Multiplicity क्या होती है, ए माइनस लेमड़ा आई। तो लेमड़ा यहाँ पे कितना आ रहा है, सुन वन आ रहा है, तो वन इंटू आई, तो ये ये हो जाएगा। अब इसकी हम वैल्यू निकालते हैं, इसकी नलिटी निकालते हैं। इसकी जो नलिटी आएगी वही हमारे पास क्या होगी, इसकी Geometric Multiplicity होती है। सो हम क्या करेंगे, सो यहाँ पे मतलब वन वन माइनस करेंगे, याद है ना, इसमें जानते हैं यहाँ पे ये लेमड़ा आता है, ये लेमड़ा आएगा, ये लेमड़ा, फिर हम वन वन रखेंगे और उसको सॉल्व करेंगे। तो सुन यहाँ पे हम ये ए माइनस आई मैट्रिक्स निकालते हैं, क्या आ रही है, तो सुनिए आएगा हमारे पास zero one zero zero one zero and zero zero zero, right. हम जानते हैं सुन यहाँ पे जैसे मैं ट्रांसफॉर्मेशन लगाऊंगा तो यार ये भी लाइन जीरो हो जाएगी, तो यार हमारे पास इसकी जो नलिटी आएगी यार वो हमारे पास क्या आएगी, सुन टू आ जाएगी, और यही हमारे पास क्या आएगी सुन इसकी Geometric Multiplicity हो जाएगी। तो हम जानते हैं इसकी एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी टू आ रही है, Geometric Multiplicity टू आ रही है, मतलब ये मैट्रिक्स हमारे पास क्या हो जाएगी, डायगोनलाइजेबल हो जाएगी। अब आपके मन में सवाल उठेगा गुरुजी ये डायगोनलाइजेबल है कि नहीं है, तो यार टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्या करेंगे, हमारे पास ए मैट्रिक्स है, अगेन हम क्या करेंगे यहाँ पे वन, देखो आप बोलोगे सर टू के कॉरस्पॉन्डिंग आपने देखा नहीं कि इसका ए एम जी एम क्या आएगा। यार अगर एक बार कोई आइगन वैल्यू एक ही बार आ रही तो उसका ए एम जी एम बराबर ही आता है, उसको चेक करने की आवश्यकता नहीं। जब रिपीट कर रहा है उसको चेक करो, राइट। जैसे यहाँ पे वन रिपीट कर रहा है तो हम जानते हैं कि यहाँ पे इसका जो ए एम आएगा यार वो हमारे पास क्या आएगा, टू आएगा। अब इसका हम जी एम निकालते हैं तो जी एम क्या आएगा, so nullity of A minus I, है ना, वही लेमड़ा आई होता है, लेमड़ा की वैल्यू वन रख रहे हैं। अब इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे ए माइनस आई निकाल लेते हैं, है ना, वही यहाँ पे माइनस लेमड़ा माइनस लेमड़ा माइनस लेमड़ा करेंगे तो भाई साहब इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये आएगा जीरो वन जीरो आएगा, देन ये आएगा जीरो जीरो जीरो, देन ये आएगा जीरो जीरो वन। तो आप देख रहे हो सुन यार इसकी जो नलिटी आ रही है यार वो तो हमारे पास टू आ रही है यार। देखो आप भाई साहब यहाँ पे रैंक टू आ रही, नलिटी वन, नलिटी हमारे पास वन आ रही है, सॉरी नलिटी कितनी आएगी सुन यहाँ पे वन आएगी। तो इसका जो एम है वो तो टू आ रहा है, पर इसका जीएम हमारे पास क्या आ रहा है वन आ रहा है। सुन ये डायगोनलाइजेबल नहीं होगी क्योंकि A M is not equal to G M. अगर इसके बारे में और भी आइडिया चाहिए आई टेप पे मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है, आप जाके देख सकते हैं। सो नेक्स्ट बात करेंगे, ये हमारे पास एक मैट्रिक्स है और हम जानते हैं ये जो मैट्रिक्स है ये परमुटेशन मैट्रिक्स है, इसकी रो और कॉलम का सम क्या आ रहा है स्टूडेंट वन आ रहा। परमुटेशन पे भी बहुत अच्छा वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है, अगर आपको और जानकारी चाहिए तो वहां से देख सकते हैं। इसमें मैं बताना चाह रहा हूँ इस परमुटेशन मैट्रिक्स को पहले हम कैसे लिखेंगे, परमुटेशन में कन्वर्ट करेंगे। कैसे कन्वर्ट करते हैं सुन, ये देखिए आप इसमें परमुटेशन, ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है यार वन टू है, तो ये वन और टू आएगा। इसमें ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है यार, ये हमारे पास टू थ्री नंबर का एलिमेंट है, तो ये आ जाएगा। इसमें ये कौन सा नंबर का एलिमेंट है यार थ्री वन है, ये आ जाएगा। इसको आप परमुटेशन में लिख दो, कैसा आएगा यार ये वन वन टू पे जा रहा है, टू थ्री पे जा रहा है। तो आप देख रहे हो इसकी लेंथ हमारे पास थ्री आ रही है ना, और जब लेंथ हमारे पास थ्री आ रही है मतलब इसका जो ऑर्डर है वो हमारे पास क्या आ रहा है, सुनिए सिग्मा है, इसका ऑर्डर हमारे पास कितना आ रहा है भाई साहब थ्री आ रहा है। मतलब ऑर्डर अगर वन और टू आता है तो वो डायगोनलाइजेबल ओवर आर होती है, है ना, पर अगर उससे ज्यादा आता है तो वो डायगोनलाइजेबल ओवर सी हो जाती है। पर ओवर सी डायगोनलाइजेबल है तो ओवर आर भी होगी, ये ध्यान देने की जरूरत है। पर ओवर आर है तो ओवर सी है कि नहीं है इसको हमें देखना पड़ेगा, है ना, ठीक है, ये ध्यान देने की जरूरत है। तो a diagonalizable is over C, yes it is correct. पर यार ये ओवर आर नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे हमारे पास जो आइगन वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, कॉम्प्लेक्स है। आप बोलोगे सर आइगन वैल्यू कैसे निकालते हैं, भाई साहब टेंशन लेने की जरूरत नहीं, जो भी इसका ऑर्डर आ रहा है वो इसकी पावर में चला जाएगा और इसको जीरो रखेंगे। तो आप देख रहे हो सुनिए यहाँ पे हमारे पास वन आएगा, minus one plus minus root three iota by two, यार ये हमारे पास आइगन कॉम्प्लेक्स आइगन वैल्यू आ रही है, इसलिए ओवर आर डायगोनलाइजेबल नहीं होगा। सुन बात करेंगे सी ऑप्शन के बारे में, ये बोल रहा है A has real eigen value, तो यार मैं बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे रियल आइगन वैल्यू है तो यार ये करेक्ट हो जाएगा। ये बोल रहा है A has no real eigen value, यार रियल आइगन वैल्यू भी है और कॉम्प्लेक्स भी है, तो यार ये हमारे पास डिस्कार्ड हो जाएगा। बोल रहा है no real eigen value, right, तो यार ये हमारे पास क्या जाएगा, गलत आएगा। तो सुन यहाँ पे ए एंड सी ऑप्शन क्या जाएगा, करेक्ट होगा। यहाँ पे थोड़ा वर्ड्स का गेम होता है तो समझने की जरूरत है। सुन आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन ही बोला जा रहा है कि which of the following three cross three matrix are diagonalizable. तो मैं बताना चाह रहा हूँ सुन यार ये हमारे पास अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है और ये निलपोटेंट होती तो डायगोनलाइजेबल नहीं होगी, है नहीं बोल रहा है कौन सी डायगोनलाइजेबल है। इसमें यार इसके बारे में बात करेंगे, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और every symmetric matrix is diagonalizable, सही है। इसमें ये हमारे पास एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, इसकी सभी आइगन वैल्यू डिस्टिंक्ट है, यार ये भी हमारे पास डायगोनलाइजेबल होगा। अब इसके बारे में बात करते हैं यार ये डायगोनलाइजेबल है कि नहीं, तो हम क्या करेंगे इसके आइगन वैल्यू निकालेंगे। तो सुनिए ब्लॉक डायगोनल मैट्रिक्स है, आप देखेंगे इसको आप ऐसे करेंगे तो ये हमारे पास ब्लॉक अगर ब्लॉक डायगोनल के बारे में आपको आइडिया नहीं है तो आप आईटी पे जाके मेरा वीडियो देख सकते हैं। सुनिए यहाँ पे क्या करेंगे, minus lambda minus lambda minus lambda करेंगे तो हम जानते हैं इसकी ये क्या आएगा, सुन इसकी कैरेक्टरिस्टिक आ जाएगी हमारे पास lambda square plus one into one minus lambda आ जाएगा, राइट, इज इक्वल टू जीरो. आप देख रहे हो सुन यहाँ पे इसकी जो आइगन वैल्यू आएगी वो आएगी एंड यही आएगा। हम जानते हैं इसकी कॉम्प्लेक्स आइगन वैल्यू आ रही है, जबकि आपसे बोला जा रहा है कि ये डायगोनलाइजेबल ओवर आर है कि नहीं है, तो यार ये ओवर आर तो डायगोनलाइजेबल नहीं है, ओवर सी है, तो सुन बी ऑप्शन यहाँ पे क्या आ जाएगा, इनकरेक्ट आएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे क्या करते हैं सुन सॉल्व करते हैं। सो सुन ये क्वेश्चन आपके कमेंट बॉक्स के लिए और आपको इसको सॉल्व करने में कितने मिली सेकंड लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। इस टाइप की और भी जो मेरे वीडियोस हैं वो आप यहाँ जाके देख सकते हैं, बहुत अच्छी मैंने सीरीज अपलोड कर रखी। अगर आप इनसे रिलेटेड शॉर्ट ट्रिक जानना चाहते हैं तो यार वो यहाँ पे आप देख सकते हैं और ये जो शॉर्ट ट्रिक वाला चैनल है इसको यहाँ जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.